मुद्दा निवेश का हो, रोजगार का हो या फिर कानून व्रबस्था का हर एक मुद्दे पर रिपक शाक्रामक अंदाज में हमला कर रहा है जिस पर अब सीम योगी ने चुबने वाला पलटवार किया मौका यूपी को हाई स्पीड सौगार देने का है, लेकिन मुद्दा कानून व्योस्था का है और निशाने पर हैं कानून व्योस्था पर सवाल उठा रहे विरोधी दल दरसल वेपक्षी पाटियां कानून व्योस्था को लेकर लगातार सवाल उठा रही है जिस पर सीम योगी ने दो टुक शब्दों में प्रहार किया विकास पर्योजनाओं के लोकारपन और शेला नास के मन से सीम योगी का संदेश बिलकुल साफ है कि यूपी में कानून व्योस्था के मोचे पर सरकार की नीती बिलकुल क्लियर है और यूपी विकास के पत पर तेजी से आगे बढ़ रहा है ऐस से पहले सीम योगी आदितनाथ और केंद्रिय मंत्री नितिन गटकरी ने देवरिया और प्रतापगर के विकास की गटी को तेज करने के निए करोड़ों रुपियों की सौगाती प्रतापगर में 22 करोड की लागत वाली परियोजनाओं का लोकारपन और शिलान्यास हुआ जबके देवरिया में 6,215 करोड की पाँच हाईवे परियोजनाओं का शिलान्यास गिया गया इन परियोजनाओं में प्रतापगर से अयोध्या के लिए पोरलेन हाईवे का निर्मान ही शामिल है केंद्रिय मंत्री नितिन गटकरी ने इस मौके बाद यूपी में 40 हसार करोर रुपय की लागत से 40 नए पुल बनाने की भी घोशना की माना जा रहा है के यूपी में 2024 के लोग सभाचुनाओं से पहले कई और परियोजनाओं की शुरुवात हो सकती है इसका संकेत केंद्रिय मंत्री नितिन गटकरी और सीम योगी पहले ही दे चुके है एबीपी गंगा के लिए प्यूरो रिपोर्ट